नमस्कार, मैं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9 news. स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत एक बहुत बड़ी खबर से कर रहा हूं। जी हां, मैं अपने साथ लेकर आया हूं असम चुनाव की पूरी जानकारी। असम में जो मतगणना हुई है और अगर बात की जाए कांग्रेस पार्टी ने जो मेहनत यहां पर की है रैलियों के जरिए, जिस तरह से कांग्रेस पार्टी ने अगर बात की जाए तो यहाँ के जमीनी स्तर के मुद्दों को उठाया, जमीनी स्तर के लोगों के साथ मुलाकात की और राहुल प्रियंका की मेहनत कितनी कारगर साबित होगी, ये सारी जानकारी मैं अपने दर्शकों को बताऊंगा, क्योंकि मेरे पास बहुत बड़ी रिपोर्ट सामने आई है जिसमें देखिए ये बात कही जा रही है कि किस तरह से फायदा जो है वो असम चुनाव में लगातार जो है वो मिलता हुआ लगता है नजर आ रहा है। जी हाँ, जैसे कि आपको मैं बता दूं, मेरे पास जो जानकारी है वो ये सामने आई है जिसमें बताया जा रहा है कि जो तीसरे जो चरण का फेज मतदान हुआ उसमें सबसे बड़ी बात ये देखने को मिली कि जनता भारी संख्या में अपने घरों से बाहर निकली और असम में मतदाताओं में भारी उत्साह दिखा और करीब करीब इतना बताया जा रहा है कि कम से कम 70% वोट जो है वो असम में पड़े। असम की कुल 116 सीटों में से पहले और दूसरे चरण में 47 व 39 सीटों पर देखिए वोट पड़ चुके हैं और जिन 40 सीटों पर बीते दिनों वोट पड़े वे पश्चिमी असम व अन्य क्षेत्रों में है और 2016 में भाजपा व असम गण परिषद को इन 40 सीटों में से 15 पर जीत हासिल हुई थी। लेकिन अगर मौजूदा स्थितियों की मैं बात करूं तो फिलहाल यहां पर भी कांग्रेस को फायदा मिलता हुआ नजर आ रहा है। असम में देखिए जैसा कि बताया जा रहा है कि जो स्थिति हुई, जो चुनाव हुए वो पूरी तरह से शांतिपूर्वक रहे और इसके साथ ही साथ कड़ी सुरक्षा के इंतजाम किए गए थे। और आगे की देखिए स्थितियां जो है वो पूरी ये बता रही है कि प्रियंका गांधी ने जिस तरह से चुनाव प्रचार प्रसार किया, जिस तरह से यहाँ के लोगों के साथ मुलाकात की, महिलाओं के साथ मुलाकात की, यंगस्टर जो वोटर है उनसे मुलाकात की राहुल और प्रियंका ने, तो ये सारी चीजें कांग्रेस पार्टी के लिए बेहतर साबित होती हुई नजर आ रही है। आपको यहाँ पर स्थितियों की जानकारी और मैं बता देता हूँ। फिलहाल कांग्रेस जो है वो ये बात कहती हुई नजर भी आ रही है कि असम चुनाव में उनको फायदा मिलेगा, क्योंकि असम में कांग्रेस पार्टी ने बदरुद्दीन अजमल के साथ गठबंधन भी किया है। तो ऐसे में जो मुस्लिम वोट है वो पूरी तरह से कांग्रेस की तरफ जाते हुए नजर भी आ रहे हैं। और पूरी जानकारी की देखिए अगर मैं बात करूं तो फिलहाल जो रिपोर्ट मेरे पास सामने आई है उसमें ये बताया जा रहा है कि ज्यादा जो फायदा मिल रहा है वो बीजेपी को नहीं बल्कि कांग्रेस को मिलता हुआ नजर आ रहा है। जी हाँ, पूरी रिपोर्ट है मेरे पास। और सबसे बड़ी बात की अगर हम देखिए यहाँ पर बात करें, असम के मंत्री और भाजपा उम्मीदवार हिमंत बिस्वा शर्मा ने कहा कि इस चरण में 40 सीटें हैं और 22 पर जीत की उम्मीद वो कर रहे हैं। 40 में से 22 पर उम्मीद की जा रही है, यानी कि उन्हें खुद पक्का पता नहीं है कि इन 40 में से 22 सीटें भी उनके पास आएंगी या नहीं, या फिर 22 से कम सीटें आएंगी। तो ये साफ तौर पर बीजेपी की हार बताई जा रही है कि बीजेपी खुद कंफ्यूज है कि असम में इतने जो वोटिंग हुई है उसमें से शायद इतने प्रतिशत वोट उनके पक्ष में पड़ सकते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं तो फिलहाल जैसा कि देखने को मिल रहा है कि इस बार ज्यादा जो सीटें हैं वो कांग्रेस के पक्ष में आती हुई नजर आ रही हैं। जी हाँ, बीते दिनों की अगर मैं बात करूं, हिमंत बिस्वा ने मुलाकात की मीडिया से और मीडिया से मुलाकात करने के बाद अपनी बात रखी। और जैसा कि आपको मैं यहाँ पर ये भी बता देता हूँ कि बहुत बड़े-बड़े जो राजनीतिक नेता थे उन्होंने भी अपने मतों का इस्तेमाल किया। और असम देखिए, कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी असम विधानसभा चुनाव के अंतिम चरण के मतदान के बीच जो है उन्होंने बताया चुनाव आयोग जो है वो गैर जिम्मेदाराना जो है बताया गया चुनाव आयोग को, और भाजपा पर नकारात्मक राजनीति करने का आरोप लगाया गया। ये प्रियंका गांधी की तरफ से कहा गया है कि चुनाव आयोग जो है वो पूरी तरह से गैर जिम्मेदाराना काम कर रही है। देखिए, मैं बात ये इसलिए भी कह देता हूं क्योंकि प्रियंका गांधी ने बीते कुछ दिनों पहले अपने ट्विटर हैंडल से बाकायदा एक ट्वीट किया, इसके साथ ही साथ एक वीडियो शेयर किया। वीडियो में साफ देखने को मिल रहा था किस तरह से बीजेपी नेता की गाड़ी में ईवीएम पाया गया था। तो ये प्रियंका गांधी का कहना है कि बीजेपी चुनाव जीतने के लिए अब ईवीएम को हैक कर रही है और इसमें साफ तौर पर चुनाव आयोग पूरी तरह से विफल साबित होता हुआ नजर आया है। और देखिए, आपको बता दूं 25 महिलाएं जो थी उन्होंने अपनी किस्मत आजमाई इस चुनाव में, और तीसरे चरण में कुल 357 उम्मीदवार इन्होंने अपनी किस्मत आजमाई, जिनमें महज 25 महिलाएं थी। इन 40 सीटों से वर्तमान में महज 3 महिला वो विधायक रह चुकी हैं, जबकि 2006 और 11 विधानसभा में यह संख्या महज 2 थी। अहम बात यह कि प्रामिली रानी ब्रह्मा मुख्य महिला उम्मीदवार हैं। वह कोकरझार पूर्व सीट से लगातार 6 बार चुनाव जीतती आई हैं। तो ये पूरी वोट प्रतिशत की जानकारी मैं अपने दर्शकों को बता रहा हूँ, साथ ही साथ इसके बाद अहम जानकारियां भी बता रहा हूँ कि किस तरह से महिला मतदाताओं की स्थितियां क्या रही और जो वोटिंग हुई है वो किसकी तरफ जाती हुई नजर आ रही है। अगर देखिए बात की जाए तो जिस तरह से खुद बाद जो हेमंत बिस्वा है उन्होंने ये बात कही है कि इतनी सीटें उनको मिलेंगी या इससे ज्यादा उस पर वो ज्यादा नहीं कहना चाहते, लेकिन फिलहाल स्थितियों की मैं बात करूं तो बीजेपी को भी डर लग रहा है कि असम चुनाव में जो ये तीसरे चरण की वोटिंग हुई है इसमें उन्हें बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। देखिए, राहुल गांधी का एक ट्वीट था और राहुल गांधी ने कहा, do cast your votes today, India is counting on you. ये राहुल गांधी ने एक ट्वीट किया था, वो ट्वीट मैंने आपको पढ़कर बताया। इसके साथ ही साथ देखिए अमित शाह ने भी ट्वीट किया था, उन्होंने कहा था असम में तीसरे व अंतिम चरण का मतदान है, वो सभी मतदाताओं से अपील करते हैं कि लोकतंत्र के इस महापर्व में अपनी हिस्सेदारी सुनिश्चित करते हुए अधिक से अधिक संख्या में मतदान करें। असम में शांति और विकास की गति को बनाए रखने के लिए आपका एक वोट महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। अमित शाह ने बाकायदा अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया था। उसके बाद राहुल गांधी ने भी अपने ट्विटर हैंडल से बाकायदा ट्वीट किया था। और जैसा कि आपको बता दूं कि सबसे ज्यादा जो उत्साह देखने को मिला वो बुजुर्ग जो मतदाता थे उनमें भी देखने को मिला। असम में मतदान को लेकर वोटर्स में काफी उत्साह था और बुजुर्ग इसमें पीछे नहीं थे। जी हाँ, जैसा कि मैं अपने दर्शकों को दिखा भी रहा हूँ, मेरे टेलीविजन स्क्रीन पर बाकायदा ट्वीट्स चल रहे होंगे राहुल गांधी के, अमित शाह के लगातार तस्वीरें भी आपके सामने इस वक्त नजर आ रही होंगी। किस तरह से बुजुर्ग मतदाता जो हैं उनमें भी खास तौर पर बहुत ज्यादा उत्साह देखने को मिला। पीएम नरेंद्र मोदी ने भी अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने लिखा, elections are taking place in Assam, Kerala, Puducherry, Tamil Nadu and West Bengal. I request the people in these places to vote in record numbers, particularly the young voters. खास तौर पर देखिए उन्होंने क्या कहा, पर्टिकुलरली the young voters, यानी कि यंग वोटर्स जो पर्टिकुलरली खास तौर पर यंगस्टर जो वोटर हैं वो अपने वोटों का इस्तेमाल करें क्योंकि उनके वोट का बहुत ज्यादा महत्व होता हुआ नजर आता है। तो ये देखिए मैंने अपने दर्शकों को यहाँ पर बड़ी जानकारियां बताया, मेरे पास जो जानकारियां आई थी इसके जरिए। और सबसे बड़ी बात आपको बता दूं कि फिलहाल बीजेपी भी कहीं ना कहीं डरती हुई नजर आ रही है क्योंकि जिस तरह का माहौल बना हुआ है और जिस तरह की राजनीतिक स्थितियां बनी हुई हैं, इससे साफ तौर पर पता चलता है कि चुनाव को लेकर किस तरह की तैयारियां की गई थी पहले, और जब मतदान हुए और मतदान में जो वोटिंग प्रतिशत है वो वोटिंग प्रतिशत किस तरह से कांग्रेस के लिए अच्छी बताई जा रही है और कांग्रेस को फायदा मिलता हुआ नजर आ रहा है। फिलहाल के लिए आज मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।